Hi guys, this is your trusted real estate guide अब है और guys आज मैं आपको दुबारा से मिलने आया हूँ एक और value added वीडियो के साथ जिस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि वो दौर का expressway का कौन सा sector है जहां पर की आपको as a end user अपने लिए property नहीं खरीदनी चाहिए ठीक है माल बेशने वाले आपको बहु जो आपको बोलेंगे यह भी ले लो यह भी ले लो यह भी साल की best opportunity है यह भी साल की सबसे बड़ी opportunity है लेकिन गाइस आपको खराब property से बचाना खराब location से बचाना यह so-called influencer यह लोग अपना क्या क्या तरह धरम नहीं समझते हैं तो इसी series में guys आज मैं आपको मिलने आया हू द्वार का expressway पर जहां पर across the road आप देख सकते हैं sector 37D जहां पर की AMB का आप मौल भी देख रहे हैं और उसके लावा आप यहां पर क्या क्या क्याते हैं na 37D के sector के project भी देख रहे हैं जहां पर आपका signature का भी नया project आने वाला है ठीक है guys so just across the road from sector 37D हमारा guys यहां पर जो sector लगता है guys sector 88A और 88B और guys यही वो sector है afterthought वाला sector जिसमें की मुझे लगता है कि आपको as a end user property नहीं खरीदनी चाहिए और वो आपको क्यूं नहीं खरीदनी चाहिए इसके मैं आपको अभी 3 main reason बताऊंगा सबसे पहले तो मैं आपको वो बाते बताऊंगा जो कि आपको सारे salesmen बताते हैं कि इस sector की advantage क्या है यहां पर आपको क्या बोल के माल बेचा जा रहा है ठीक है यहां पर आपको तीन main बाते बताई जाती है guys इसकी location advantage में पहली चीज तो यह है कि यह sector आपका पीछे द्वार क इस से भी बिल्कुल directly connected है उसके लावा एक तरफ यहां पर पटाओधी रोड भी है पटाओधी रोड से भी इसका पीछे कॉर्टरिक वाली साइट से आपको कि इस सेक्टर में आपका यहां से starting point होने वाला है दिल्ली जैपुर यहां प्लाइवे का मतर्ना एक नया express में है जहां से कि आप यहां से जैपुर ना पेपी तीन घंटे में पहुंच पाएंगे तो उसके बाद गाइस अगर आप मलब ना आप सोच रहोंगे कि आर जहां से जैपुर हाइवे भी जाने वाला है जहां से एक्स्प्रेस्वे भी सामने है वहाँ पे भाईसाब फ्रॉपर् तो guys वो आपको मना करने के मेरे तीन मेन रीजन है ठीक है सबसे पहला रीजन तो guys अब अगर मैं you know अपने राइट की तरफ मूझ करता हूं तो आप मेरे पीछे देख सकते हैं यहां पे guys यह पूरे सेक्टर में आपको हाई टेंशन वायर मिलेगी ठीक है हाई टेंशन वायर क एक रीजन है जिस वहे से मैं आपको नहीं रेक्मेंड करूंगा कि आप इस you know सेक्टर में प्रॉपर्टी खरीदें बट डाइन वान आफ तो वेरी वेरी स्मॉल माइनर रीजन और मेजर रीजन का है guys यहां पे प्रॉपर्टी ना खरीदने का वो रीजन है कि यहां पे guys आ प्रॉपर्टी डिलिवर नहीं करी है ठीक है उन में से एक की तो सेक्टर 78 में पता नहीं कब से लाश खड़ी हुई है कितने सालों से जिसके बारे में हम लोग रियल एस्टेट में बात करते हैं तो guys यहां पे ना इस सेक्टर में मतलब ना जो दो डिवेलपर हैं जिनकी मै डिलिवरी क्रेंशन को लेके मुझे बहुत ज्यादा डाउट है पहली बात दूसरी बात guys यह ना जो सेक्टर है यह ऐसा सेक्टर है जो कि ना तो आपका द्वार का एक्सप्रेश्वे पर है ना यह आपका न्यू गुडगाओं में है ठीक है और अच्छली 37 सेक्टर भी ऐ इस सेक्टर में guys अगर आप देखेंगे ना यहां पे जितनी जमीन खाली पड़ी हुई है ठीक है यह मतलब आप आज की डेट में भी इस सेक्टर में आपको ना बहुत सारे सर्चों के खेत दिल वाले दुलनिया वाले आपको बहुत सारे यहां पे आपको खेत नजर आएं है ठीक है तो मेरे को लगता है guys की यह जो सेक्टर है ना यह आपका लिवेबिलिटी इंडेक्स में इनो सेक्टर काफी साल तक काफी पीछे रहेगा विकॉज इस सेक्टर कोई आपका कमर्शल एस्टैबलिश्मेंट है ठीक है आगे आपका ओकस का मौल 90N में बन गया है और वहाँ पर आपका वहाँ पर आपका वहाँ पर आता है 109 सेक्टर में तो यहाँ पर पीछे पताओधी रोड के थूए एक आपका द्वार का एक्सेस हो गया लेकिन यहाँ पर मुझे अभी बहुत साल तक ना नहीं लगता की रोग यहाँ पर रह पाएंगे पीछे एक विल हुए हैं जिनका शायद उन्होंने OC ले आए हैं पोजेशन भी ऑफर कर दिया है लेकिन ना मुझे लगता है कि यह ऐसा सेक्टर है जहां पर कुछ साल तक आपको रात को आने में डर लगेगा मतलब आपको बेसिक एमरीटीस के लिए यहां पर आपको तंग होना पड़ेग एक चीज और है जो कि आपको लोग नहीं बताएंगे वो यह है कि आपको इस सेक्टर में आपको पीछे एक रेलवे ट्राक भी लगती है ठीक है रेलवे ट्राक लगने का क्या मतलब है कि वहां पर हमेशा आने जाने का आपको रेलवे लाइन का ट्राफिक है वो आपको रे प्राइसेज में बहुत सारे लोग जो एक क्रोड से नीचे फ्लोर देख रहे हैं या जो दो क्रोड से नीचे प्लॉट देख रहे हैं उन लोगों को ना बीड में डालके यहां पर लाया जाएगा बहुत सारे ब्रोकर्स के द्वारा लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि इस प्राइस पॉइंट पे गुडगाओं में और सेक्टर में भी प्रॉपटीज मिल सकती हैं चाहे वो द्वार का एक्ष्पेस्वें में हो 37 में हो या न्यू गुडगाओं में हो इस सेक्टर को आपको एड एनी कॉस्ट अवाइड करना चाहिए गाइस इसी तरीके से और वा प्रॉपटीज में गईष प्रॉप